कमठेच दर्णेंद्रेच सोचितं कर्म कुर्वती प्रभुस्तुल्य मनो व्रत्ती पार्षुनाथ जिनोस्तुनह बोलो देवादी देव एक जार आठ स्री पार्षुनाथ भगवान की दसलक्षान महापर्व की उत्तम छमा धर्म की देखो सुबह हमने पूजा की साम को हमने आर्थी की अब प्रवचन सुरू होता है सब लोगों को अब हम सब थोड़ी देर सांती से स्वाध्याय करेंगे पूजा में और प्रवचन में क्या फरक होता है पूजा एक है पूजा एक होता है प्रवचन अभी प्रवचन होता है तो पूजा और प्रवचन में क्या भरक होता है जब भक्त बोले और भगवान सुने तो उसका नाम है पूजा लेकिन जब भगवान बोले और भक्त सुने तो उसका नाम है प्रवचन which is important भगवान बोले तब हम सुने ये ज्यादा इंपोर्टेंट है या हम बोले और भगवान सुने ये ज्यादा इंपोर्टेंट है हम भगवान नहीं दोनों इंपोर्टेंट है मैं मना नहीं कर रहा मगर थोड़ा सोचो मैं ये बात क्यों कह रहा हूं दोनों बाते important है पर ज्यादा कर लोग उसको ही important समझते है इसको important नहीं समझते है इसलिए हमारी duty है कि थोड़ा सा इसकी importance बढ़ा कर आपको बताया जाए देखो हम भगवान को क्या सुना सकते है वो केवल ज्यानी है की नहीं सरवग्य है ना तो उनको हम क्या सुनाएंगे हम बोलेंगे भगवान हमने चारो गतियों में बहुत दुख उठाए वो कहेंगे हमको पता है हमारे मन में क्या है हम क्या कहना चाते है हमारे कितने दुख दर्द है वो सब भगवान जानते है की नहीं जानते है सब जानते है लेकिन भगवान अगर बोलेंगे वो हम सुनेंगे तो हमारे लिए ज्यादा बेनिफिट होगा हमको ज्यादा फाइदा होगा देखो सुनो मुझको मैं अपनी पर्सनल बात बताता हूँ मुझको स्वाध्याय में इंट्रेस्ट कैसे आया मैं अपनी पर्सनल बात बताता जरत बाई ऐसे मुझे इंट्रेस्ट आया के मेरे को एक एकजामपल सुना मैंने एक आदमी डॉक्टर के पास गया और डॉक्टर को आदा घंटे तक सुनाया के मुझे क्या प्राब्लम है मेरे यहां दर्द होता है मैं सुबह उठता हूँ तो सिर में दर्द होता है मुझे भूक नहीं लग आदा घंटे तक उसने अपनी प्राब्लम सुनाई सुनाने के बाद डॉक्टर ने कहा के अब मेरी बात सुनो वो कहने लगा मुझे ओफिस को देर हो रही है गड़ जाना है मुझे टाइम नहीं है कल आओंगा फिर कल आया कल आकर फिर आदा घंटे डॉक्टर को सुनाया मेरे ये प्राबलम है मेरे ये प्राबलम है मेरे ये प्राबलम है फिर आदा गंटा बीत गया डॉक्टर ने कहा अब मेरी सुनो वो तो मुझको घर जाना है जल्दी है देर हो रही है तो वो ऐसे रोज चला जाता था तो बताओ उसका इलाज कब होगा कभी नहीं हो पाएगा उसको आदा घंटे सुनाने की बजा आए चाहे 15 मिनिट सुना आए लेकिन बाद में डॉक्टर की भी तो सुनना चाहिए थी ना वो तो सुनी नहीं ऐसे मैं भी ऐसे बहुत करता था और हमारे बहुत साथी करते हैं के हम ज्यादा से ज्यादा हम पूजा कर सकते हैं हम आरती कर सकते हैं और प्रवचन ओ सुनने की जरूरत नहीं है घर जाते हैं ओ हमको टाइम नहीं है अरे दिस इज वेरी इंपर्टेंड अभी भगवान बोलते है अभी हमने जिन्वाणी मा की आरती तो करी, अब जिन्वाणी कह रही है कि मेरी सुनो, वो मुझे टाइम नहीं। सेकिंड एक्जामपल और इंपोर्टेंट देता हूँ, मैं बहुत प्यार से आपको बता रहा हूँ मेरी बात, सिंसेरली सुनना, ध्यान से, अच्छे से, कोई बुरा नहीं मानना, सब अच्छे से मेरे से बात करना, मैं यहाँ बैटा हूँ, दस दिन मुझे पकड़ना, क्या आप क्या कहते हो, मुझसे जवाब सवाल करना, आर्ग्यूमेंट करना, जैन धर्म साइन्स है, यह यहाँ पर कोई अंदविश्वास चलता, नहीं है, देखो सुनो, एक आदमी, एक लड़का, अपने पिताजी के पैर दबाता था, किर्ति भाई, एक लड़का, अपने पि पिताजी के पैर दबाता था, तो पिताजी बोले, कि बेटा मुझको प्यास लग रही है, एक गिलास पानी लेकर आओ, वो बोला, नहीं पिताजी, मैं तो आपके पैर दबाऊंगा, आपके पैर दबाऊंगा मैं तो, पिताजी ने आदा गंटे बाद फिर बोला, बेटा बहुत तेज प्यास लग रही है एक गिलास नहीं मैं आपके पैर छोड़ कर नहीं जाओंगा आपके चरणों का क्या कहना मैं आड़ती उतारूंगा धोऊंगा चंदन लगाऊंगा आपके पैरों की सेवा करूंगा पानी ओ मैं नहीं लाओंगा आपके पैर छोड़ कर नहीं जाओंगा तो बताओ कितना बड़ी आप पिता जी का भक्त है ओ कैसा बेटा है अरे पिता जी के पैर दबाने का अपना महत्व है लेकिन पिता जी की बात मानना पिता जी का सेवा करो मगर पिता जी जो कहे उसे भी मानना है की नहीं तो अपनने जिनवानी माता की आरती करी क्या नितिन भाही जिनवानी माता की आरती करी वह बहुत अच्छी बात है आप ऐसे मत सोचना के मैं पूजा आरती को बुरा कह रहा हूँ कोई मत समझना वो सुबह उदारण दिया था न दीवार नहीं छोड़ना सुबह का एकजामपल याद है हमको द्वार कब मिलेगा जब हम दीवार पकड़े रहेंगे इसलिए दीवार नहीं छोड़ना है पूजा देखो आप अगर ये मंदिर नहीं होता आप कल्पना करो या मंदिर नहीं होता तो ये जो आपकी न्यूजर्सी समाज में करीब एक अजार स्रावक स्रावी का है वो सब धरम से भटक जाते की नहीं मंदिर है तो धर्म है मंदिर धर्म का आधार है आपने बहुत महान काम किया है जो यहां पर मंदिर बनाया है ये मंदिर नहीं होता तो आप सब खतम हो जाते धरम नहीं मिलता आज जो धर्म जिन्दा है आप में आपके बच्चों में जो थोड़े संसकार है वो सब किसकी क्रपा है इस मंदिर की तो वो बहुत बट मैं पूजा आर्टी वो सब का बहुत प्रसंसकू उसको मना नहीं करता वो सब बहुत बढ़िया चीज है बट जैन धर्म दुनिया के और धर्मों जैसा नहीं है यहां केवल ताली बजाने से भगवान तारने वाले भगवान आकर के उठाने वाले नहीं है चाहे आप तीर थंग करके बेटे हो आदिनाथ भगवान ने अपने पोते को पार लगाया क्या अरे वो अपने आप जो पुरसार्थ करता है जैन धरम में जो करेगा सो फल पाएगा मेरे सिर में दर्द हो रहा हो तो मेरी पतनी टेबलेट खाए तो चलेगा पतनी के पेट में दर्द हो रहा हो और में टेबलेट खाऊ तो चलेगा बहुत प्यार हो बहुत पती पतनी में और पतनी के पेट में दर्द हो रहा है तो पती खा सकता है क्या टेबलेट बताओ पत्नी कोई खाना पड़ेगा जिसके पेट में दर्द है उसी को खाना पड़ेगा ऐसे ही हम दुखी है तो हमारा इलाज जैन धर्म कहता है आप खुद रेस्पोंसेबल हो अपने कर्मों के रेस्पोंसेबल दूसरा कोई नहीं है तो ये important बात हमको समझनी है ये स्वाध्याय को हमको seriously लेना है कब अपना कल्यान होगा आपको सुबह बताया था ने स्वस्तिक क्यों बनाते है हमारा target पता है कितने लोगों को पता हो गया बताओ जरा एक मिनिट हाथ खड़े करो स्वस्तिक क्यों बनाते है जरा हाथ खड़े कर दो कि हमारी समझ में आ गया देखो अभी भी आदे भी आथ खड़े नहीं हो रहे सुबह इतने अच्छे से समझाया था ना हम लोग स्वस्तिक क्यों बनाते है के हम चार गतियों से बच कर सिद्ध सिला पर जाना चाते है स्वस्तिक पूरा कैसे बनाते है पता है आपको पूरा स्वस्तिक बनाया करो जब भी बनाओ अधूरा मत बनाया करो स्वस्तिक में पहले नीचे चार बनाते है वो चार काई के प्रतीक है चार गतियों के, चार गतियों के नाम कितने लोगों को याद है, हाथ खड़े गरो, सब के हाथ खड़े होने चाहिए, अब मैं यहीं रहने लग जाओ, न्यू जर्सी, आप लोग मुझे यहीं रख लो, अगर मैं यहां रहे जाओं अभी साल, दो साल, तो कैसा रहे, बोलो, मैं यहीं रहना चाहता हूं, मुझे मेरा मन है, सब को पड़ाना एक एक को, हाँ, हाँ, ए मज कैवा मांगू छूँ, समझाए चे काए, तो देखो, चार गतियों के नाम याद रखो, तब तो चार गति से निकलोगे, हमको पता नहीं हम क्या कर रहे हैं, और हमको क्या करना है, नरक गति, कभी थोड़ा थोड़ा पड़ो तो थाई, आज कल तो गूगल पर भी थोड़ी बात पता चलती है, आप गूगल पर लिको चार गति, तो आपको वो भी जवाब देगा, ये चार गतिया है, एक नरक गति, हम बहुत बार नरकों में जाके दुख उठाके आए है, फिर तिरियंच गति, एक पसुपक्षी तिरियंच गति के कितने दुख हमने उठाए है, फिर मनुष गति, फिर देव गति, चार गतियां हैं, और ये स्वस्तिक क्या कहता है, कि हम ये चार गति में चक्कर लगा रहे हैं, वो राउंड बनता है, ऐसे नंबर से चलता है, जो चार गति में हम गूमते रहे हैं, और बाद में स्वस्तिक के ऊपर क्या बनाते हैं, सिद्द सिला क्यों बनाते हैं, क्या परपज है उसको बनाने का, के हमको चार गति में नहीं गूमना है, हमको तो आपके पास, ये कहा बेटे हैं, ये अभी कहां हैं, सिद्ध सिलापार वो चंद्रमा के आकार की होती है तो हमको भी वहाँ जाना है जैन धर्म कहता है कि हर आत्मा परमात्मा बन सकता है हर आत्मा भगवान बन सकता है हमको आपको सबको अगर परमानेंट सुख सानती चाहिए यह जो हम टेमप्रेरी सुख में हम भूल गए अभी आज मजे में है हमारे पास में रूपिया पैसा आ गया सब थोड़ा बहुत सब साधन आ गए तो हम क्या समझते है मजे में कट रही है मजा मां तो वो सब मजे में लेकिन ये मजा दो दिन का है चार दिन की चांदनी अभी कब आख बंद हो जाएगी पता नहीं है और आख बंद होने के बाद मैं अगले जनम में हम कहां जाएंगे कोई पता नहीं है और फिर सुरू हो जाएगा वोई चक्कर जलो नरक में और नरक में मिनीमम आयू क्या है दस हजार वर्स नरक में कितने दिन रहना पड़ता है मिनीमम पीरियड है दस हजार वर्स वहां कोई मर नहीं सकता इससे पहले और इतने दिन तक बहुत बयंकर दुख पाते है तिरियंच गती में एक सास में अठारा अठारा बार जनाम मराण यह देखो बकरे बनते है मुर्गा बन जाते है कितने दुख पाते है हम सब बनकर आए है बहुत दुख हमने पाए है और ध्यान नहीं दिया तो फिर से पाने वाले है इसलिए सावधान यह मौका है अब हम एकजिट पॉइंट पर आ गए है हमको दिवार मिली है और अब द्वार मिलने वाला है लेकिन खुजली हो रही है कुजली नहीं करना कुजली करोगे तो द्वार निकल जाएगा सावधान तो भौत देखो चिंता करो थोड़ी चिंता की यह विना कल्यान होगा नहीं अगर जेब में रुपए रखे हों और लोकल ट्रेन में जा रहे हों तो नीद आती है वो ध्यान रखते है ऐसे ही हमारा ये कब मनुष्य सरीर छूट जाएगा कोविड में देखा हमने कितने हमारे साथी चले गए कि नहीं चले गए हमारा भी तो नंबर आ सकता था न और अभी भी कब आ जाएगा किसी का कोई भरोसा है कोई कल की गारंटी ले सकता है मैं भी नहीं ले सकता कल सुबह आपके प्रवचन करने आऊंगा यहां इसकी कोई गारंटी है कोई गारंटी नहीं है एक मिनिट का वरोसा नहीं है इसलिए सावधान हो जाओ और निर्णे करो कि हमको जैन दर्म मिला है तो हमको आत्मा का कल्यान करना है यह बात हमको गंबीरता से सोचनी है तभी हमारा काम चलेगा नहीं तो हमारा काम चलने वाला नहीं है तो यह चार गतियों से मुक्त होने का उपाय हम सबको करना है और वो उपाय तभी हो सकता है जब हम थोड़ा प्रवचन सुने प्रवचन पढ़े स्वाध्याय करे कोई सुन सके तो सुनो नहीं सुन सके तो पढ़ो सुनना और पढ़ना एक ही बात है चाहो तो आप कोई सास्तर लगाओ रोज थोड़ी देर स्वाध्याय करना चाहिए स्वाध्याय का नियम लो स्रावक के छे आवस्यक है स्रावक के कितने आवस्यक है वो भी याद रखो एक छोटी सी डाइरी बनाओ सब लोग एक छोटी सी सब के पास में अपनी प्राइवेट पर्सनल कौपी हो नीचे ये नोटबुक उसमें थोड़ी थोड़ी बाते मैं रहूंगा तो सब की कौपी बनवा जूंगा चेक करूंगा और रोज दस पांच क्वेस्चन पूछूंगा चार गतियों के नाम बताओ पांच इंद्रियों के नाम बताओ छे आवस्यक के नाम बताओ और आप भी सब धड़ा धड़ बताओगे सब बताओगे धड़ा धड़ तो छे आवस्यक है आवस्यक मने क्या कमपल सरी काम जो डेली करना चाहिए जिन्वाणी माता की आरती करी ना हमने तो जिन्वाणी माता केती है छे काम डेली करो कितने काम करना है हमको डेली छे काम करना है कौन कौन देव पूजा गुरु पास्ति स्वाध्याय सैयमस्तपह दानम चेति ग्रह स्थानम सट करमानी दिने दिने छे काम करो कितना बढ़िया इस लोक है तो इस लोक भी याद करवाते हैं सबको हमारे यह बहुत लोक इस लोक याद करते हैं जो हमारी ओरीजनल सास्त्र है ओरीजनल हमारी भासा है आपको अभी वो भी सुनाऊंगा मैं हो सका तो देखो कितना क्या बहुत बात बताने का मन करता है एक यहां बैठी है वो कहती है मुझको सुनाओ एक यहाँ बैठी है, वो कहती है, मुझे को सुनाओ, वो घड़ी कहती है, सावधान, तो सब चीज़े तो छे आवस्यक याद करो, देव पूजा, हमको डेली, एक भी दिन गैप नहीं होना चाहिए, चाहे घर में बेटी की साधी हो, उस दिन भी करना चाहिए, कितने काम, छे काम, पहला काम है भगवान की पूजा, वीतराग भगवान को प्रती दिन थोड़ी देर याद करो, उनकी जितनी यथा सकती, आपकी जितनी सकती हो, जरूरी नहीं कि आप चार घंटे पूजा करो, आपकी जितनी बसकी हो, अपने सास्त्र में सब जगे लिखका है, जैन धर्म में जबर्दस्ती नहीं है, जैन धर्म तो जबर्दस्त है, समझ में आया, फिर से सुनो, जैन धर्म में जबर्दस्ती नहीं है, पल जैन धर्म जबर्दस्त है, यहाँ कुछ जबर्दस्ती नहीं है, सब काम कितना करना चाहिए, वरत्य उपवास, दयादान, जैन धर्म में कोई जबर्दस्ती नहीं है, एक बेन दस उपवास कर रही है तो दूसरी के मुझको भी करना है उतना ही वैसे ही सकती नहीं हो तो भी करना है नहीं ऐसे नहीं है वो उस से competition वो तो दस दिन बाद में उसका तो सम्मान होगा और मेरा तो रह जाएगा इसलिए मेरे को ऐसे नहीं है जैंदरम में तेरी सकती हो भावना हो तो जरूर करो उससे प्रेरणा लो लेकिन मान के खातेर मत करो इसलिए रोज देव पूजा करो देखो जितनी सकती हो उतनी करो आप अगर ज़्यादा सकती नहीं हो तो आप ये बोलोगे न, नमो अरिहंतानम, नमो सिद्धानम, नमो आईरियानम, नमो अज्जायानम, नमो लोए सवसाहूनम ऐसे हाथ जोड के भक्ती से पंच परमेश्टी को नमस्कार करो, तो समझलो हो गई पूजा, ये भी पूजा है, पंच परमेश्टी भगवान को याद करना, देव सास्त्र गुरु को प्रणाम करना, इसका नाम है देव पूजा, और इसमें पंच परमेश्टी में तो दूसर भी काम हो गया पहला है देव पूजा दूसरा है गुरू उपासना गुरू उपासना वने आचारी उपाध्याय सादू वीत राग निरगरंत दिगंबर मुनि महाराजों को याद करो देखो मुझको भी एक दिन वैसा बनना है वो कैसे अपना जीवन यापन करते है कुछ तो उनसे इंस्पाइरेशन लेना चाहिए देखो वो कैसे जीते है बिना परीग रहे के आनंद में जीते है जब वो जीत सकते है तो हम क्यों नहीं जी सकते आपको आपकी इम्म्यूनिटी बढ़ेगी क्या होता है मुनि महाराज को याद करने से हमारी इम्म्यूनिटी बढ़ती है उनको सर्दी गर्मी वो क्या एसी चलाते क्या करते वो रह सकते हैं न सब के बिना वो बिना गाड़ी रह सकते कि नहीं तो हम ऐसा क्यों समझते हैं कि हम नहीं रह सकते हैं हम भी रह सकते हैं हम उनके भक्त हैं कि नहीं तो देव पूजा पहला आवस्याद दूसरा है गुरु पासना देव पूजा गुर हुपास्ती स्वाध्या आए तीसरा कंपत सरी काम क्या है स्वाध्या आए डेली कोई न कोई सास्त्र पांच मिनिट पड़ो कितना पांच मिनिट पड़ो चिंता मत करो ज्यादा पड़ने की अम्रत कितना पीना चाहिए अम्रत शास्त्र में लिखा पीऊ सम नहीं निस्से सम पिबन नेव सुखायते अम्रत एक गड़ा भर के पिएंगे तब कल्यान होगा ऐसा नहीं है बलकि एक चमच भी पिएंगे तो भला होगा तो स्वाद्याय करो एक पाँच मिनिट करो ज्यादा नहीं आपको टाम नहीं है तो मना नहीं करते हैं आप भहुत दिजी हो आपको अफिस भी जाना है बच्चे भी समाल लें तो हम ज्यादा नहीं कहते हैं थोड़ा करो पांच मिनिट दस मिनिट तो कर सकते हैं विद्ध्यानन महाराज कहते थे बार बार अरे चौबीस घंटे में चौबीस मिनिट तो धरम ध्यान के लिए निकालो नहीं तो समझ लेना फिर अब खत्रे में चल रहे हो आगे हमारी जुम्मेदारी फिर अब सोच लेना क्या होने वाला है जो 24 मिनिट भी नहीं निकाल सकता धरम ध्यान के लिए उसका अब आगे फ्यूचर खतरे में है तो देव पूजा गुरु पास्ति स्वाध्याया सैयमस्तपा चोथा अवस्य क्या है सैयम थोड़ा सा सैयम लो जरा सा कितना सा आपको जबर्दस्ती नहीं ज्यादा एक भील था वो उसने मुनि महराज के पास नियम लिया कि मैं कववे का मांस छोड़ता हूँ क्या नियम लिया छोटे छोटे नियमों से सब लोग तर गए आपके हमारे जीवन में कोई न कोई सैयम कोई तो ब्रेक लो अब ये 10 लक्षन के दिन चल रहे है कितने ही लोग भहुत सैयम पालते है और कितने ही बिलकुल नहीं पालते है जो बिलकुल नहीं पालते है वो भहुत खत्रे में है ठोड़ा साई पालो आप ये बोलो मैं रात को आठ बजे बाद बोजन नहीं करूंगा ये भी सही हमें आप कुछ भी कंट्रोल करो, आप बोलो दिन में मैं दो बार खाऊंगा, तीन बार खाऊंगा, ये भी सही है. कहीं तो ब्रेक लगाया ना, आप ये बताओ हो, मैं बोलू इस गाड़ी में बैठो, मैं बोलू कि इस गाड़ी में बैटो पचास करोड़ रुपे की गाड़ी है पचास करोड़ रुपे की इसमें बैठो और फिर धीरे से बोलू बट इसमें ब्रेक नहीं है पचास करोड़ रुपे की गाड़ी में मैं आपको बैठने के लिए इन्वाइट करूँ बैठो बट इसमें ब्रेक नहीं है तो जिस जीवन में सैयम नहीं है समझ लेना वो बिना ब्रेक की गाड़ी है थोड़ा सा करो जरा सा कहीं तो कंट्रोल करो आज नहीं तो कल वो सैयम बहुत सुख देने वाला है देव पूजा गुरू पास्ति स्वाध्याय सैयम अस्तपह दानम चे तिग्रैस्थानाम सटकरमानी दिने दिने चे याद करो देव पूजा गुरू पासना तीन स्वाध्याय चार सैयम पाँचमान तप और छटा दान कितने? छे अरे छे पालो नहीं तो छे के नाम तो याद करो दुनिया घूमो मत दुनिया का नक्सा तो समझो दुनिया घूमो नहीं दुनिया का नक्सा तो समझो तो छे आवस्यक है देव पूजा गुरू पास्ती स्वाध्याय सैयम तप थोड़ा सा तप करो मगर जरूर से जरूर करो दान थोड़ा सा दान करो मगर जरूर से जरूर रोज दान करना चाहिए दान क्या होता है उस पर भी मैं अभी एक दिन अलग से बोलने वाला हूँ क्योंकि दान का सही स्वरूप पता होना चाहिए चार तरे का दान है ओसददान, अहारदान, ज्यानदान और अभैदान अब देखो कितनी चीजे पढ़ा रहा हूं मैं आपको चार गतियां पढ़ा दी, पाँच इंद्रियां पढ़ा दी आपको ये छे आवस्यक पढ़ा दिये और चार दान पढ़ा दिये ये सब पढ़ो, लिखो, याद करो, इनका स्वरूप समझो ये साब जरूर से जरूर अपने जीवन में जितना हो सके उतना देखो ये याद रखना, जबर्दस्ती नहीं करना जैन धरम में कुछ भी, अगर मेरी सक्ती नहीं है और मैं एक लाग रुपया दान दू, तो क्या होगा परिणाम खराब होंगे, खराब परिणामों से धरम नहीं होता है अच्छे परिणामों से धरम होता है तो इसलिए ये सब बात हमको ध्यान में रखनी है रोज स्वाध्याय करना है और कम से कम अब दस लक्षण में तो रोज स्वाध्याय होगा न ये यहाँ पर तो आप सब मन लगा के सुनो और जो भी आपके मन में प्रस्न पैदा हो वो सब प्रस्न आप लिखो हमसे पूछो, हमें लिख के देओ देखो हम बड़ी मुश्किल से निकल कर आए है हमको भी टाइम नहीं मिलता मगर हम आपके वातसल से के अरे हमारे सादर्मी इतनी दूर जाकर के बैटे है उनको संभालना चाहिए विद्यानन महराज ने बेजा मुझे वो पहले बेजाता तो उन्होंने बोले जाओ वहाँ उनको संभालो वो सब हमारे बेहन बाई हो की नहीं तो हम तो आपसे मिलने आए है के भई आपके क्या हाल चाल है क्या चल रहा है क्या तैयारी है तो इसलिए वो सब बताने आए है उन सब को अपने जीवन में उतारना समय हमारा हो गया इसलिए अभी ज्यादा और चर्चा करते नहीं है पर अभी बहुत सारी और अच्छी अच्छी बाते हैं रोज दोनो टाइम आपको सुनाएंगे आप सब खूब मन लगा के सुनो याद करो लिखो और ऐसे ही धर्म ध्या भड़े धन बढ़े मन बढ़े जाए मन बढ़ते सब बढ़ते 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 बढ़े जाए धर्म का पल्ला मत छोड़ो दुनिया में बहुत टांग खिचाई है पांच इंद्री के विशेभोग आप से बोलेंगे क्या करते हो मंदिर क्यों जाना बहुत लोग आपको दुनिया में विशेभोगों में खिचने वाले बहुत मिलेंगे मगर धर्म में लगाने वाले बहुत कम लोग मिलेंगे इसलिए सावधान रहना दर्म घटे तो धन घटे धन घट मन घट जाए मन घटते सब घटत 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 घट जाए आप यहां कैसे आगे मुझे बताओ बहुत सारी गरीबी में दुनिया जी रही है ना आपके हमारे साथी कैसे कैसे कश्टों में जी रही है ना आप यहां पर आगे सम्रद्धी में तो कैसे आगे आपके पुन्य के उद्धै से कैसे आए पल्ले में पुन्य नहीं होता तो यहां आ सकते थे इतने आनंद में रह सकते थे सब धर्म का फल है और अगर धर्म को ही छोड़ दो तो साब खाली हो जाएगा इसलिए धर्म की दीवार पकड़के रखना तब आपको रतना त्रे का द्वार भी जरूर से जरूर मिल जाएगा तो आप सब का खूब धर्म ध्यान बड़े यही मेरी मंगल कामना है और कुछ भाई बात नितिन भाई को कहना होगा तो कहेंगे देखो सुनो एक प्रस्ण तो पहले चल रहा था हमारा उसका भी आंसर पूरा नहीं हुआ अभी और दूसरा क्वेस्चन और नितिन भाई ने पूछा ओम का क्या मतलब होता है वो पुजरे ओम मने क्या ओम सब्द का मतलब होता है पंच परमेश्थी जब आप बोलो ओम नमा ओम नमा ये महा मंत्र है इसका जाप करना चाहिए क्या ओम नमा ओम नमा ओम नमा अनंत सक्ति साली मंत्र है सौर्ट इससे नाना प्रकार के फायदे होते है ओम नमा ओम नमा ओम नमा ओम मने पंच परमेश्थी ए मने अरिहंत ए मने असरीरी सिद्ध भगवान आ मने आचार्य उ मने उपाद्याय और मैं मने मुनी महाराज पंच परमेश्थी का वाचक है ओम और रीम क्या होता है रे मने रिसवदेव मैं मने महावीर रीम मने 24 तीर्थंकर भगवान ओम रीम अब आज मंत्र पड़ाए जाब सिखाया था ने सुबह नितिन बाई ने ओम रिं उत्तम छमा धर्मांगाए नमाँ ओम रीम स्रीम उत्तम छमा धर्मांगाए नमाँ तो ओम मने पंज परमेश्ची रीम मने चोबीस तीर्थंकार और उनों का बताया हुआ जो ये उत्तम छमा धर्म है मैं उस उत्तम छमा धर्म को नमस्कार करता हूँ और नमस्कार मने कैसा खाली पिता जी के पैर दबाने जैसा नहीं बलकि पिता जी का कहना मानना पिता जी का बड़िया बेटा कौन है जो खाली पैर दबाए वो नहीं बलकि जो उनका केना भी माने पैर भी दबाने की जरूरत है पैर भी दबाओ कल सरद भाई ने एक प्रस्न पूछा कल अभी साम को हमने स्वाध्याय किया ता यहां जूम पर वो अधसे लोग होंगे उसमें क्या स्वाध्याय में प्रस्न आया कि भाई कोई बिना भाव के नमोकार मंत्र जपे पूजा करे तो कर सकता है कि नहीं भाई करोगे तो बिना भाव के भी करोगे तब भी नहीं करने से तो बढ़िया है क्या कोई यहां बिना भाव के पुजा कर रहा है तो वो भी कम से कम पाँच इंद्री के विशेवोग से बचकर ब्यां बैठा है कोई बिना भाव के प्रवचन में बैठा है चुपचाप नहीं समझ रहा है तो उसको फाइदा होगा की नहीं होगा मगर ज्यादा फाइदा कैसे होगा जब वो बात को समझेगा देखो एक छोटी सी कानी सुनाता हूँ एक मूर्ती बनाने वाला था बहुत बढ़िया कानी है याद रखना भूलना नहीं एक मूर्ती बनाने वाला था तो वो तीन मूर्तियां बेचने आया तीन मूर्तियां और कहने लगा मूर्ती ले लो तो राजा ने पूछा हमको देओ कितने की मूर्ती तो उसने का महराज ये मूर्ती 10 रुपे की है ये दूसरी मूर्ती 10 सज्जार की है और तीसरी मूर्ती 10 लाख रुपे की है में तीनों मूर्तियों का मेटल एक ही था और तीनों मूर्तियों की साईज भी एक ही थी साईज एक विजय बाई मेटल एक बट कीमत कितना आपकी दुकान पर तो नहीं चलेगा ऐसे कल मैं इनकी दुकान पर बैट कर आया बहुत अच्छे से स्वागत किया देखो क्या तो तीन तरह की मूर्टिया एक की कीमत कितनी दस रुपिया दूसरे की कीमत कितनी दस अजार तीसरे की कीमत दस लाग तो राजा ने पूछा ये इतना डिफरेंस क्यो सेम मेटल सेम साइज फिर इतना डिफरेंस क्यो तो वो मूर्टि बनाने वाला बोला एक धागा लाओ एक धागा लेकर आओ तब आपको बात समझ में आएगी बोले क्या बात समझ में आएगी बोले देखो इसके कान में डालो पहले वो दस रुपे वाली के डाला इधर डाला इधर डाला इधर निकल गया बोले इसकी कीमत दस रुपिया दूसरी के डाला तो दूसरी के इधर डाला तो इधर निकल गया बोले इसकी कीमत 10,000 रुब्या तीसरी के धागा डाला तो वो डाला वो अंदर चला गया कहीं से भी बाहर नहीं निकला बोले यह 10,000 रुब्या बोले क्या मीनिंग हुआ बोले देखो जो दिनवाणी की बात सुनते है देखो सुनो अब खाली एकजामपल नहीं याद रखना खाली कुतने ही लोग तो कहानी याद रख लेते हैं वस कहानी का मतलब बाद में पूछते हैं तो कहानी तो बता देते हैं और कहानी का मतलब नहीं बताते हैं आपको सबको कहानी मैं सब को student बना दूंगा खड़े हो करके पूछूंगा बताओ तो क्या कहानी का मतलब है कि बोले जो जिन्वाणी की बात सुनते है और इधर सुनते है और इधर निकाल देते है तो उनकी कीमत 10 रूपिया और जो इधर सुनते है यहां सुनते है फिर घड़ जाके वो सुना देते है दोस्त अभी यह सुना था आज बहुत बढ़िया प्रवचन सुना तो उनोंने सुना और दूसरे को सुना दिया तो उनकी कीमत 10 रूपिया और जिनोंने उसको सुना और अपने जीवन में एप्लाई कर दिया उनकी कीमत 10 रूपिया तो आपको हमको कौन सी मूर्ती बनना है हाँ 10 रूपे वाली नहीं जो बिना उसके सुनते है उसकी भी कीमत तो है 10 रूपिया उसकी कीमत तो है क्या सरत भाई उसकी कीमत तो है वो कोई बिना भाव के भी कर रहा है तो वो नहीं करने वाले की आप एक्षा से तो बढ़िया है उसकी कीमत दस रुपिया है लेकिन दस रुपे से क्या होता है मगर चाही मिलेगी गी नहीं मिलेगा हम आपको गी पिलाना चाहते हैं कहां चाहेगी आदत नगा दी हाँ देखो तो सही हम तो इनको हमने क्या एक्जामपल दिया था अम्रत का हमने क्या एक्जामपल दिया था थोड़ी देर पहले हम तो इनको अम्रत मिलाना चाहते हैं इनकी अभी चाहेगी आदत नहीं जा रही है तो इसलिए हम सब को दस लाख रुपे वाले बनना देखो हर उपदेश हर बात बैटरमेंट के लिए की जाती है कोई किसी की बुरा ही नहीं है हम किसी को बुरा नहीं के जैन धर्म में सब को जगे है कोई कैसे भी करे जितना करे सब चलेगा मगर जब कोई बात कही जाती है तो वो बैटरमेंट के लिए एक बच्चा पचास परसेंट मार्क्स लेकर आया तो पिता जी उसको कह रहे है तू कमजोर है गलत किया तो गलत किया मतलब क्या कल से पचास भी नहीं लाना अरे वो इसलिए बोला जा रहा है किसलिए बिठाया आपने हमको बैटरमेंट के लिए इसलिए हम आपको चाय पर नहीं छोड़ेंगे हम आपको दिली यहां भारा तेरा अजार किलो मीटर उड़कर आया हूँ अभी अभी वहाँ दिन है यहां रात है मुझे नीन दा रही है मगर फिर भी आपके लिए प्यार से जग रहा सब काम कर रहा आनंद ले रकाई के लिए आपको चाय के भरो से नहीं छोड़ना है आपको मैं यहां अमरत पिला के जाऊंगा आपको पीना है ठीक है चलो आज बहुत समय हो गया अब आज की बात यहीं पर पूरी करते है बहुत अच्छा सबको जय जिनेंद